हिलो दोस्तो किया आपको पता है कि बादलो का वजन कितना होता है और किया आप जानते हैं कि दुन्या का सबसे पुराना होटल कितने वर्ष पुराना है 200, 500 या 1000 साल अगर नहीं तो आज मैं आपको इस वीडियो में 5 ऐसे फैक्ट के बारे में बताऊंगा जिसे जानकर आप जाएंगे लो दोस्तो स्वागत है आप सभी का फैक्ट सी पी के चैनल में दूस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमाय चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो फिलिज वीडियो को लाइक कर चैनल को सस्क्राइब करना मत भूरियेगा क्योंकि मैं इसी तरह कि नए नए वीडियो अपलोड करता रहता हूं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के फैक नमबर वन जब बहुत ठंड पढ़ने लगती है तो भालू और कई जानवार पूरे विंटर सीजन सोते रहते हैं इसे हम हाइबर नेशन कहते हैं पर सायद ये आप नहीं जानते होंगे कि ऐसे भी कई जानवार होते हैं जो गर्मियों के मौसम में भी सोते ही रहते हैं और उनकी कुछ प्रजातिया मुश्किल से नजर आती हैं जैसे इसनेल कछुआ मगर मच गर्मियों में कई दिन सोने में ही बिता देते हैं फायक्ट नमबर टू दोस्तो अगर आप से कोई व्यक्त पूछे कि दुन्या का सबसे पुराना होटल कितने वर्ष पुराना है तो साहर आप 200, 400 या 1000 वर्ष कहेंगे लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि जापान के आकिसी मौंटेन के पास मौझूद निसियामा ओंसें लोगों को ऐसा लगता है जैसे रोई के हलके फुलके गोले हवायों में तैर रहे हों लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि बैग्यानिकों ने इन बादलों की वाटर डेंस्टी और वैल्यूम के अधार पर अनुमान लगाया है कि इनका वजन 60,000,000 किलो ग्राम तक हो सकता है लेकिन फिर भी ये हवा में इसलिए तैरते रहते हैं क्योंकि इनके नीचे की हवा और भी भारी होती है दोस्तो कुछ लोग वेट बढ़ने से काफी परसान होते हैं लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इस दुनिया में एक ऐसा जीव भी है जिसका वजन प्रतिन 2 या 4 किलो ग्राम नहीं बलकि 90 किलो ग्राम बढ़ जाता है उस जीव का नाम है ब्लू हुएल जी हाँ दोस्तो ब्लू हुएल जीव का बच्चा प्रति 90 किलो ग्राम बढ़ जाता है और आपको जानकर हैरानी होगी कि एक अडल्ट ब्लू हुएल का वजन एक लाग पच्चास हजार किलो ग्राम तक होता है अएक नमबर फाइब दुनिया का सबसे भारी और वजनी तोंता काका पो पायर लिए थी आप मुझे कमेंट बाक्स में लिखकर जरूर बताना और ऐसी वीडियो के लिए सेयर सब्सक्राइब और लाइक मिलते हैं नेस्ट वीडियो में